Sikh intellectual विचारक जो हैं, रिटायर्ड IAS अफसर, उन्होंने बहुत पहले कहा था कि पंजाब का हिंदू कोई आटे का दिया नहीं है जिसको आप छत पे रख दोगे तो कौवे खा जाएंगे और घर के अंदर रखोगे तो चूहे खा जाएंगे। केजरीवाल साहब, पंजाब में आप लोगों को इस तरह से भ्रमित करके यहाँ पे ये नफरत और जहर बीजने से परहेज करें। देश को टुकड़े टुकड़े करके यहाँ पे अपने आप को प्रधानमंत्री बनने के अगर किसी के दिल में सोच भी है तो मैं समझता हूँ वो देशद्रोह से कम नहीं है। केजरीवाल साहब का जो बयान है बहुत ही खतरनाक किस्म का बयान है, जहाँ उन्होंने कहा था कि पंजाब का हिंदू आज सहमा हुआ है, आज डरा हुआ है। जहाँ इस एक बयान से केजरीवाल साहब ने अपने आप को हिंदुओं का समर्थक होने का, हिंदुओं का हितैषी होने का प्रयास किया है, वहीं उन्होंने, मैं समझता हूं, पूरे सिख समुदाय को एक आतंकी होने का भी तगमा उनके गले में डाल दिया है। अगर कुमार विश्वास जी के बयान से देखें तो ऐसा लगता है कि केजरीवाल साहब आज जो देश को विघटित करने के लिए रेफरेंडम 2020 और जो पन्नू वहाँ पे बैठे सिख फॉर जस्टिस किस्म की संस्थाएं बनाए बैठे हैं, उन लोगों के स्पोक्समैन की तरह देश में काम कर रहे हैं। कुमार विश्वास जी ने बड़े गंभीर आरोप केजरीवाल साहब पे लगाए हैं और साथ में ही केजरीवाल साहब के जो बयान आए हैं पिछले चंद दिनों में, बहुत ही खतरनाक किस्म के ये बयान हैं। मेरी देश के प्रधानमंत्री जो कि आज पंजाब दौरे पे हैं, अबोहर आ रहे हैं, उनसे एक निवेदन है कि बहुत ही कम संवेदनशील मुद्दे, जहाँ पे सिर्फ इस बात के लिए देशद्रोह का मुकदमा दर्ज किया कि किसी के घर पे वॉर एंड पीस किताब मिल जाती है, उसके तुलनात्मक अगर कुमार विश्वास जी के जो आरोप हैं बड़े गंभीर हैं। देश को टुकड़े टुकड़े करके यहाँ पे अपने आप को प्रधानमंत्री बनने के अगर किसी के दिल में सोच भी है तो मैं समझता हूँ वो देशद्रोह से कम नहीं है। मेरी मांग मोदी जी से है कि कुमार विश्वास जी के इन बयानों की पूरी जांच हो, पड़ताल हो, निष्पक्ष तरीके से जांच हो और पारदर्शी तरीके से जांच हो। और इसका अगर इसमें रत्ती भर भी कोई सच्चाई है तो जो बनती कानूनी कार्रवाई है वो देश उनसे इस बात की उम्मीद करेगा। उनके आम आदमी पार्टी के बीजेपी से जो भी संबंध रहे हों, परंतु ये मुद्दा देश का है। दूसरा बयान इसी परिप्रेक्ष्य में अगर देखा जाए, केजरीवाल साहब का जो बयान है बहुत ही खतरनाक किस्म का बयान है, जहां उन्होंने कहा था कि पंजाब का हिंदू आज सहमा हुआ है, आज डरा हुआ है।
जहां इस एक बयान से केजरीवाल साहब ने अपने आप को हिंदुओं का समर्थक होने का, हिंदुओं का हितैषी होने का प्रयास किया है, वहीं उन्होंने, मैं समझता हूं, पूरे सिख समुदाय को एक आतंकी होने का भी तगमा उनके गले में डाल दिया है। अगर कुमार विश्वास जी के बयान से देखें तो ऐसा लगता है कि केजरीवाल साहब आज जो देश को विघटित करने के लिए रेफरेंडम 2020 और जो पन्नू वहाँ पे बैठे सिख फॉर जस्टिस किस्म की संस्थाएं बनाए बैठे हैं, उन लोगों के स्पोक्समैन की तरह देश में काम कर रहे हैं। ये बयान देके केजरीवाल साहब ने सारे पंजाब को बदनाम करने की कोशिश की है, पूरी पंजाबियत को बदनाम करने की कोशिश की है। मैं उन्हें बताना चाहूँगा कि ना तो पंजाब के सिख समुदाय के हमारे भाई जो हैं वो ना तो आतंकी हैं और ना ही पंजाब का हिंदू या कहीं भी बैठा हिंदू डरपोक या डरा हुआ है। मैं ये भी कहना चाहूँगा कि शायद अगर उन्होंने पंजाब का इतिहास और पंजाब समाज की बनतर पढ़ी होती तो उन्हें पता होगा कि हिंदू, जैसे हमारे एक बड़े सिख इंटेलेक्चुअल विचारक जो हैं।